Hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक cafe racer के बारे में, जो कि पहले हंक थी और उसे मॉडिफाई करके एक cafe racer का लुक दिया गया है। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और मैं आपको सबसे पहले दिखाता हूँ कि वो बाइक कैसी दिख रही है और पहले कैसे थी। तो सबसे पहले अपन चालू करते हैं फ्रंट साइड से बात करना। तो जो इसके शॉकअप्स हैं वो स्टॉक रखे गए हैं, बस जो पल्सर की शॉकअप रबड़ आती है उसे इंस्टॉल किया गया है और जो स्टॉक मडगार्ड है उसे भी रिमूव कर दिया गया है। एंड क्योंकि उसमें पहले से डिस्क ब्रेक था तो डिस्क ब्रेक भी स्टॉक है और सामने का पोर्शन पूरा रिमूव कर दिया गया है। एक कस्टम ब्रैकेट की हेल्प से आपकी जो हेडलाइट है वो अटैच्ड है। हेडलाइट किसकी है ये मैं बता देता हूँ। ओल्ड पल्सर की जो हेडलाइट आती है ये आप उसको यूज़ कर सकते हो, या फिर जो CD DAWN की हेडलाइट आती है Uno Minda की, उसे आप यूज़ कर सकते हो। और ये वाइज़र तो कस्टम मेड है, बट अगर आपको वाइज़र चाहिए रेडीमेड तो बजाज की एवेंजर जो आती है उसमें भी वाइज़र यूज्ड होता है। तो आप बजाज की वर्कशॉप में जाके बोलोगे कि शॉर्ट वाइज़र चाहिए तो आपको लगभग तीन सौ साढ़े तीन सौ के आसपास वो वाइज़र मिल जाएगा, आप उसे भी यूज़ कर सकते हो। और मडगार्ड जो पुराने मॉडल की जितनी भी बाइक्स आती थी हंड्रेड एंड वन फिफ्टी सीसी की, उनके ये मडगार्ड हैं, चाहे वो सुजुकी मैक्स हंड्रेड हो या फिर कावासाकी बॉक्सर हो, उनके ये मडगार्ड हैं। मडगार्ड को थोड़ा सा आपको कट वगैरह करना पड़ेगा और हाइट वगैरह आपको आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कैसी चाहिए, उसके हिसाब से आप बनवा सकते हो। और मीटर इसमें सिंगल इंस्टॉल किया गया है। ये तो हो गई हमारी फ्रंट पोर्शन की बात। और अब अगर हम आए मिड पोर्शन के बात में, तो जो हंक का स्टॉक टैंक है उसे भी रिमूव कर दिया गया है, because ये cafe racer बेस्ड उन्होंने मॉडल बनाया है। तो cafe racer की एक सीधी बॉडी होती है, स्ट्रेट बॉडी टाइप में चाहिए रहता है, तो और जो हंक का स्टॉक टैंक आता है वो थोड़ा सा एग्रेसिव होता है। और जो ये टैंक है वो यामाहा RX100 का टैंक है। मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई है कि जिसमें मैंने बताया था कि पांच कौन से ऐसे टैंक है जो आपको इंडिया में ईजिली अवेलेबल हो जाएंगे अगर आप कोई cafe racer बना रहे हो, और वो बहुत ही अच्छे भी लगेंगे cafe racer में। तो अगर आपको वो वीडियो देखनी होगी तो मैं आई बटन में उसका लिंक दे दूंगा और डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, तो वो आप जाके देख लेना। उसमें मैंने डिस्क्रिप्शन में बाइंग लिंक भी दी है पांचों टैंक के बारे में। और अब बात करें SIDE PANELS के बारे में, तो SIDE PANELS स्टॉक हैं, मतलब थोड़े से हो सकता है उन्होंने एडजस्टमेंट किया हो, बट जो पैनल्स हंक में आते हैं वही पैनल यूज्ड हैं। मैं आपको कंपेयर करके दिखाता हूँ, आप समझ जाओगे कि पैनल्स जो हैं वो स्टॉक ही रखे गए हैं, बस थोड़ा सा पेंट वगैरह अच्छे से हुआ है इसलिए पैनल थोड़े से अलग लग रहे हैं। और इसमें उनके फ़ायदा होगा क्योंकि पैनल अगर अपन चेंज नहीं करते हैं तो अपन की जो बैटरी बॉक्स है, एयर फिल्टर है, उसे अपन को रिमूव करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ये एक फ़ायदा है अगर आप स्टॉक पैनल्स यूज़ करोगे। तो ये तो बात हो गई हमारी मिड पोर्शन की। अब हम बात करते हैं टेल पोर्शन की। टेल पोर्शन में बहुत ही नीट एंड क्लीन वर्क किया गया है, मतलब जो भी अननेसेसरी लोड था उसे रिमूव कर दिया गया है। जैसे कि आप अगर देखो तो जब अपन चेचिस कट करते हैं, आप जहाँ ये जहाँ से शॉकअप अटैच्ड है वहाँ पे आप देख रहे होगे कट है, और इसके आगे भी ये बहुत पूरा पोर्शन रहता है तो उसे रिमूव कर दिया गया है, जो कि बहुत ही एकदम शार्प लुक दे रहा है। तो हमें देखने में सिर्फ जो cafe racer का लूप है पीछे वाला, सिर्फ वो दिख रहा है, तो उससे थोड़ा सा जो लुक है वो बहुत इन्हेंस हो जाता है। देन पीछे की टेल लाइट की बात करें तो आफ्टर मार्केट जो टेल लाइट आती है, आप दूसरे गाड़ियों में भी यही टेल लाइट यूज़ करते हो। आ, पीछे का जो पोर्शन है, या तो M T one five R one five में अपन हटाने के बाद जो टेल लाइट यूज़ करते हैं नंबर प्लेट होल्डर के लिए, वो यही टेल लाइट है, तो वो टेल लाइट यूज़ की गई है। और इसी टेल लाइट में आप देख सकते हो जो अपने इंडिकेटर्स आते हैं हैंडल बार में लगाने के लिए, वो यूज़ किए गए हैं एज अ इंडिकेटर। तो ये अच्छी चीज़ लगी मुझे। और cafe racer सीट नॉर्मल सी है, मतलब कोई भी ज़्यादा उसमें वर्क नहीं किया गया है, बट सिंपल है, इसीलिए जो लुक है वो बहुत ही प्यारा आ रहा है उसका। और इसी के साथ अपन एग्जॉस्ट की बात करें तो एग्जॉस्ट जो ज़्यादातर अपन ये बुलेट में देखते हैं, ये सारे जो एग्जॉस्ट हैं ये बुलेट के आते हैं, तो इसका नाम तो मुझे नहीं पता। मेगाफोन टाइप का इसका लुक आ रहा है, बस जो पीछे का ये जो थोड़ा सा पोर्शन निकला हुआ है उसे अगर कट कर देंगे तो वो पूरा मेगाफोन जैसा ही दिखने लगेगा। तो मैंने ऑनलाइन कुछ मेगाफोन्स देखे थे, तो मुझे एक इंडिया मार्ट में तेरह सौ रुपये में मेगाफोन मिला था, तो मैं उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, अगर किसी को Megaphone Silencer यूज़ करना है तो वो जाके वो बाय कर सकता है। मैं तो यही प्रेफर करता हूँ कि Megaphone Silencer से थोड़ा सा जो आवाज़ है वो बहुत ही प्यारी आती है। और cafe racer में ज़्यादातर मेगाफोन ही यूज़ करते हैं। बाहर अपने इंडिया में तो एम फोर और जो अपने स्टॉक साइलेंसर उन्हें थोड़ा सा कट पिट करके वही आवाज़ के लिए यूज़ कर लेते हैं। तो ये तो बात हो गई हमारी कि इन्होंने क्या-क्या मॉडिफिकेशन की है। अब मैं इसका आपको एक एग्जॉस्ट नोट सुना देता हूँ, देन उसके बाद अपन बात करेंगे कि इन्होंने इस बाइक पे अभी तक कितना खर्चा कर दिया है। और अब अपन बात करें अगर कि इन्होंने अपनी इस बाइक पे कितना इन्वेस्ट किया है अभी तक, तो उन्होंने लगभग 55,000 तक इन्वेस्ट कर दिया है। और पैसा लगाना उनका सही था, मतलब वो जो बाइक है अलग लग रही है, मतलब ये सेल्फ मेड बाइक है, उन्होंने कोई भी किसी से हेल्प नहीं ली है, मतलब किसी भी शॉप वगैरह से। हाँ, कटिंग और वेल्ड वगैरह करने की अलग बात है, बट ये जो बाइक है वो कस्टम मेड है। और इंस्टाग्राम लिंक मैं ओनर की डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, अगर आपको और भी फ़ोटोज़ देखनी होंगी इस बाइक की या फिर उनसे बात करनी होगी तो आप जाके बात कर सकते हो। तो thank you so much for watching the video guys. और इसी तरह की मैं दो तीन वीडियो अभी और लाऊंगा। मैंने दो तीन cafe racer देखी हुई हैं और वो बहुत ही प्यारी लगी मुझे, वो भी ऐसे ही रहेंगी क्योंकि इंस्टाग्राम में इनके कोई यूट्यूब चैनल नहीं है, बट मैंने इनकी इंस्टाग्राम पोस्ट से ही जितना मुझे समझ आया मैंने निकाला है और बताने की कोशिश करी है। तो आगे भी इस तरह की मैं दो तीन cafe racer की वीडियोस लाऊंगा, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक भी कर देना यार।